नमस्कार दोस्तों, एक बार पुनः मैं आपसे मुखातिब हूँ Mumbai से। Mumbai का यह भयंदर क्षेत्र है जहाँ पे नमक की खेती बड़े स्तर पे होती है। मैं आपको बता दूँ कि हमारे पीछे जो आप पहाड़ी देख रहे हैं यह पश्चिमी तट है, उसके बाद समुंदर ही समुंदर है और उसके जस्ट इस तरफ हम लोग हैं जहाँ पे नमक की खेती होती है। मैं आपको बता दूं कि समुंदर का पानी किसी संकरी गलियों से इसमें आ जाता है, इस क्षेत्र में आ जाता है और यहाँ पे आप देखेंगे कि उस पानी को जमा किया जाता है। जमा इस तरह से ये लोग करते हैं जैसे अपने गाँव में आप लोग गेहूं की या मक्का की या फिर धान की खेती करते हैं तो मेढ़ बनाया जाता है, उसी तर्ज पे मेड़ यहाँ पे बना के पानी को रोका गया है और धूप में जब पानियाँ सूख पानियाँ सूखने सूखने लगती है, सूख जाती है तो नमक खुद ब खुद छन के तलहटी पे जमा हो जाता है, खेत में जमा हो जाता है। फिर वो उसको समेट के ये लोग जमा करते हैं और समेटने का काम मज़दूरों का होता है। और मैं आपको बता दूं कि जो खेत है यह यह टेंडर टेंडर पे किसी को दिया जाता है और वो लोग उसमें खेती करवाते हैं मज़दूर लगा के। यहाँ पे हमारे साथ कुछ मज़दूर हैं जो नमक को समेट रहे हैं, बोरियों में बंद कर रहे हैं और उसको कंपनी वालों को भेज रहे हैं, बेचने बेचा जा रहा है इन खेत के मालिकों के द्वारा। तो हम यहाँ इसलिए आए हैं ताकि मैं आपको खेती के बारे में भी समझ समझा समझा सकूं, नमक की खेती के बारे में आपको भी पता चल पाए और साथ ही साथ यहाँ जो मज़दूर हैं जो काम कर रहे हैं उनसे भी मैं बात करवाने का प्रयास करूँगा कि इनका क्या काम होता है, इनको कितना दिहाड़ी मिलती है, ये कैसे जीते हैं, कहाँ रहते हैं, क्या करते हैं, कहाँ से आए हैं, इन पर भी हम चर्चा करते रहेंगे। आइए हम मिलते हैं। क्या नाम हुआ बाबा आपका?
चंदू।
चंदू।
हाँ।
कहाँ से आए हो?
बिलीमोरा गुजरात।
गुजरात से आए हो। तो गुजरात से ये, ये कब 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 आ गए, कितने दिन से यहाँ रह रहे हैं?
तीन महीने तीन महीना हो गया।
तीन महीना से। सालों भर खेती होती है या फिर रुक रुक के होती है?
नहीं, सात महीना।
चार महीना?
सात सात।
सात महीना होती है। तीन महीने बरसात में खेती बंद हो जाती है। मैं आपको बता दूं कि बरसात में पानी अधिक हो जाता है तो ये खेती बंद करनी पड़ जाती है और गर्मी बाकी सात महीने लगभग लगातार खेती चलती रहती है। और मुझे बाबा ये भी बता दो कि दिहाड़ी कितनी मिलती है आप लोगों को यहाँ पे?
एक सौ पच्चीस।
125 या 225?
हाँ दो सौ पच्चीस।
225 का रोज़ मिलता है। हो सकता है मेरी बात को नहीं समझ पा रहे होंगे। ये गुज, कहाँ गुजराती हैं, इन्होंने बताया मैं गुजरात गुजरात से हूँ। तो हिंदी समझ पा लेते हो?
हिंदी समझ थोड़ा थोड़ा आता है।
थोड़ा थोड़ा आता है। आ, मुझे ये बताइए कि गुजरात से पूरी फैमिली यहाँ रहते हैं या अकेले आए हैं?
नहीं अकेला। हाँ अकेला आया हूँ।
अकेला आया हो।
आ, मुझे ये बताओ, सारे लोग गुजरात के ही हो?
हाँ सारे लोग गुजरात का है।
बड़ी दिलचस्प बात होने वाली है कि ये सारे मजदूर गुजरात के हैं, उसी गुजरात के जिसकी जिस जहाँ से मोदी जी आते हैं और बहुत प्रचारित किया जाता है गुजरात सबसे बेहतर स्टेट है, सब कुछ वहाँ पे चंगा है। लेकिन वहाँ के कुछ लोग जो मजदूरी करते हैं उनकी स्थिति भी आपको साथ ही साथ देखने को मिल जाएगी और गुजरात को भी समझने का मौका मिलेगा, जहाँ एक तरफ इसी Mumbai में, उसी गुजरात में बड़े बड़े लोग होते हैं, टावरों में रहने वाले लोग होते हैं, वही यहाँ के मजदूर, वही उसी क्षेत्र के मजदूर यहाँ पे काम करते हैं। इनकी हालात ऐसी है कि ये दिन भर के काम काम के इनको मात्र दो सौ पच्चीस रुपया मिलता है। चाचा, आपका क्या नाम हुआ?
नानू।
इधर थोड़ा देखो ना इधर।
हाँ नान।
आ, कितना कितना कमा लेते हो दिन भर में?
दिन भर में दो सौ पच्चीस।
और ओवर टाइम करके
टाइम करने का अलग।
उसका अलग मिलता है। ओवर टाइम का कितना मिल जाता है?
और टाइम जैसा काम करेगा समय लगा।
वैसा मिल जाता है।
हो।
तो कितने लोग हो आप अपने गांव से?
कम से कम एक हो एक पूड़ी है मेरी।
इधर थोड़ा देखो ना, कितने लोग हो गांव से? नज़दीक आप आ जाइए। हाँ,
एक ही पूड़ी है मेरी।
अच्छा अच्छा, ये लोग थोड़ा गुजराती बोल रहे हैं।
एक ही लड़की है।
एक लड़की है। अच्छा, मुझे ये बताइए कि गुजरात से यहाँ आते हैं, यहीं पर रहना होता है, कहाँ यहाँ पे कहाँ रहते हो?
ये झुपड़ी में।
अच्छा, मुझे मेरे पीछे आप झोपड़ी को देखिए, बहुत सारा आपको झोपड़ी देखने को मिलेगा। उसी झोपड़ी में ये लोग कंटिन्यू सात महीने रहते हैं, फिर बरसात के मौसम में घर जाते हैं। यहीं पे इनका रहन सहन होता है। दो सौ पच्चीस रुपया जैसा कि इन्होंने बताया इनको प्रतिदिन के हिसाब से मिलता है। यदि एक्स्ट्रा कम करते हैं तो उनको एक्स्ट्रा पैसा भी मिलता है, जैसा कि इन्होंने कहा है। और पूरा नमक की खेती में ये लोग सहयोग करते हैं, पूरा खेती करते हैं। चाचा, पूरा खेती आप ही लोग करते हो ना?
हाँ।
तो क्या क्या होता है, थोड़ा अपने शब्दों में बताइए तो कैसे कैसे क्या क्या करना पड़ता है यहाँ पे?
हाँ। पानी छोड़ना पड़ता है। पा हाँ इसमें चालीस दिन नमक आने में रुक रुकना पड़ता है और चालीस दिन हो गया उसको डाटो घुमाना पड़ता है।
हाँ, इसमें पानी छोड़ना पड़ता है।
डाटो घुमा के वो तैयार नमक हो गया वो बाहर निकालने का। बाहर निकाला सब मजदूर लोग को इधर फलट ऊपर डाल देगा ऐसा काम है।
चालीस दिन लगता है पानी सूखने में।
हाँ चालीस दिन नहीं वो लादी उसका नमक का लादी बिठाने को चालीस दिन लगता है।
हाँ। अच्छा अच्छा
हाँ चालीस दिन में उसको तोड़ता है तो उसको तोड़ दिया तो आठ दिन में नमक तैयार होता है। तो आठ दिन में नमक तैयार हो गया अगर नौ दिन नौ दिन में बाहर निकाल देगा ऐसा।
अच्छा, मीन्स इन्होंने छोटे संक्षेप में आपको पूरी बात बताई कि 40 दिनों तक लगभग पानी इसमें रहता है, पानी सूखने में टाइम लगता है। फिर सूखने के बाद आप मेरे पीछे देखिए, नमक को थोड़ा दिखाया जाए इस खेत को, थोड़ा मैं और नज़दीक आके दिखाता हूँ आपको कि किस तरह से ये होती है। थोड़ा अंदर आ जाइए। तो ये नमक का खेत है और जब पानी आती है तो काली दिखती है।
और लगभग 20 25 चालीस दिनों के बाद लास्ट तक अंत तक ये ऐसा हो जाता है, पानी सूख जाती है और ये नमक तैयार हो जाता है। इस नमक को पूर्णतः सूखने के बाद छान के निकाल लिया जाता है और वहाँ पे जमा कर दिया जाता है, टीला बना दिया जाता है। तब कंपनी के लोग आते हैं, ले जाते हैं। आप देखिए नमक को मेरे हाथों में आप देख सकते हैं, काफ़ी सुंदर और शुद्ध नमक आपको ये मिलेगा ना, शुद्धता यहाँ पे आपको दिखेगी। आइए और भी लोगों से बात करते हैं। देखिए कितना मेहनत कर रहे हैं ये लोग, काफ़ी तेज़ काम करते हैं। मैं इनको देख के आश्चर्यचकित रह गया, इतना फास्ट और और अपने हिसाब से काम करते हैं कि मुश्किल से मुझे लगता है कि पंद्रह से बीस मिनट में इन्होंने बोरी को भी भर दिया और आधा बोरी डाल भी दिया ट्रक में। यहाँ पे ट्रक के मालिक भी हैं। क्या नाम हुआ आपका?
अरुण।
तो आप अक्सर इधर आते रहते हैं,
बराबर आता हूँ।
तो ये कहाँ लेके जाएंगे फिर?
ये अभी चले जाएगा डिस्ट्रिक्ट रायगढ़ में।
रायगढ़ में चला जाएगा, तो वहाँ पे कंपनी में दे देना है ना,
हाँ। हाँ हाँ कंपनी में कंपनी में अनलोड होएगा।
अनलोड हो जाएगा। तो ये वहाँ के बाद फिर अपना पैकिंग होगा ना, रिफाइंड होगा, फिर वहाँ मार्केट में उतरेगा ना।
वो कंपनी में जाने के बाद क्या होता है क्या नहीं होता है ये सब मालूम नहीं अपने को।
अच्छा, आपको पहुँचाना होता है सिर्फ।
हमको हमारा काम वही उतना ही है इधर से ले जाना उधर छोड़ देना।
अच्छा, काफ़ी अच्छा लगता है देख के ये खेती, सुंदर, बिल्कुल ऐसा लगता है जैसे बर्फ से ढका हुआ हो ना, पहाड़ियों के बीच में, चारों तरफ पहाड़ है, बीच में खेती हो रही है, अच्छा लगता है।
हाँ तो ऐसा ऐसा हाँ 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 खेती है या
चलिए, काफ़ी सुंदरतम मैं आपको दृश्य दिखा रहा था और दिखा रहा हूँ कि बिल्कुल चारों तरफ से पहाड़ी है, समुंदर से बीच में पानी का आना, फिर यहाँ पे नमक की खेती का होना, बिल्कुल सफ़ेद दिखता है, काफ़ी अच्छा लगता है। और यहाँ से पीछे देखेंगे तो फिर इधर पूरा जंगल ही जंगल है और <clears throat> उस तरफ पहाड़ी ही पहाड़ी है। और भी लोग हैं, इनसे मैं बात, कुछ लड़कियां भी हैं, महिलाएं भी हैं, ये भी काम कर रही है और बराबर का साथ दे रही है। क्या नाम है चाचा आपका?
मेरा नाम जीतू है।
जीतू इनका नाम हुआ। और कितना मेहनत कैसे हैं, कितना फुर्ती से ये लोग काम कर रहे हैं, यही देख के मैं काफ़ी आश्चर्यचकित हूँ। दीदी आपका क्या नाम हुआ बताओ मुझे, इधर इधर देखो इधर।
सुमित्रा।
सुमित्रा, मुझे ये बताओ कि पैसा आपको भी बराबर मिलता है, दो सौ पच्चीस मिलता है कि नहीं मिलता है?
मिलता है।
बराबर मिलता है लड़का लड़की को?
हाँ।
ये एक अच्छी चीज़ मुझे देखने को मिल रही है कि महिला हो या पुरुष हो, दोनों को बराबर का यहाँ पे वेगेज मिलता है। आ, मुझे ये बताओ कितने दिन से हो यहाँ पे,
चार महीना ठीक है।
चार चार चार।
बता दो। चार में हिंदी नहीं समझती हो?
हम्म।
अच्छा, हिंदी नहीं समझ रही है इसलिए हंस रही है। लेकिन मुझे एक बात बता दो कि यहाँ पे आप लोग रहते हो सब दिन, बच्चे आपके कहाँ रहते हैं?
गाँव में।
गांव में रहते हैं। आप हैं, आपके हस्बैंड यहाँ हैं?
से
हस्बैंड कौन है आप आपके? अच्छा, आपके हस्बैंड नहीं है, हस्बैंड वाइफ दोनों काम करती है, बच्चे गांव में हैं। बच्चे पढ़ते हैं कि नहीं गांव में?
पढ़ते हैं।
कितना बच्चा है?
तीन।
तीन है, तीनों पढ़ रहा है ना अच्छे से?
हम्म हम्म।
चलो, माँ बाप दोनों मजदूरी करके मेहनत करके अपने बच्चे को पढ़ा रहे हैं और कहीं ना कहीं पढ़ाई ही एक आशा है जहाँ से इनकी ज़िंदगियाँ बदल जाती है।
पेट नहीं भरेगा दो सौ पच्चीस में बच्चे कैसे पढ़ेगा?
હવે ગામમાં કામ નહીં મળે તો શું કરે?
मुझे ये बताओ 225 रुपया में ज़िंदगी आप लोगों की कट जाती है?
હવે ગામમાં બી કંઈ કામ નહીં મળે એટલે અહીંયા આવવા પડે શું કરીએ?
हाँ।
હા હવે લોકડાઉનમાં કંઈ જ નહીં મળે એટલે આ બાજુ આ કામમાં આવવા પડે એમ.
मैं थोड़ी थोड़ी समझ पा रहा हूँ ये इनका कहना ये हुआ कि गांव में काम नहीं है लॉकडाउन की वजह से मुझे यहाँ पे आना पड़ता है।
हाँ। हाँ। हाँ।
और लॉकडाउन में कैसा ज़िंदगी रहा आप लोगों का?
हाँ, बहुत ख़राब हो गया ज़िंदगी।
बहुत स्थिति खराब हो गया ना?
हाँ बहुत ख़राब हो गया।
फिर लॉकडाउन में यहाँ थे कि घर गए थे?
नहीं यहाँ था।
यही था।
हाँ अगले साल।
काम मिल रहा था?
हाँ काम मिल रहा था।
अच्छा इसलिए यहाँ पे हो।
हाँ यहाँ पे ही है।
हाँ। दो दो सौ पच्चीस रुपया का जो प्रतिदिन का मिलता है उससे गुजारा हो जाता है।
हाँ। हो जाएगा नहीं होता है पर हाँ घर वगैरह सब है।
गांव में घर है घर वगैरह है? सरकार दिया कि खुद से बनाए हैं?
हाँ, सरकार ने दिया है।
सरकार ने घर दिया है चलिए।
हाँ सरकार ने दिया।
पक्का का घर है?
हाँ पक्का है।
सब लोगों का?
हाँ सब लोगों का है।
सरकार ने घर दिया। ये बहुत खूबसूरत बात है कि गांव में इन लोगों को सरकार ने गुजरात सरकार ने घर दिया है।
हाँ सरकार ने दिया।
लेकिन कमाने के लिए खाने के लिए कमाना तो पड़ेगा ही पड़ेगा। सिर्फ घर से काम नहीं चलता है प्रतिदिन का जो खर्च होता है उसके लिए ये लोग मजदूरी करते हैं। बाल बच्चे को पढ़ा रहे हैं।
हाँ बाल बच्चे को पढ़ा रहा है।
तो आप मेहनत करके बच्चे को पढ़ाइएगा तभी उसकी ज़िंदगी भी आपकी ज़िंदगी भी बदले बदलेगी है ना?
हाँ अच्छा होएगा हाँ।
अच्छा होएगा।
हाँ।
ठीक है? चलो और भी बहुत सारे लोग हैं अपनी अपनी कहानियाँ बता रहे हैं। और मैं आपको यदि समय मिला तो इनके इनके रहने का स्थान भी दिखाने का प्रयास करूँगा, इनकी झुग्गियों को भी दिखाने का प्रयास करूँगा। और आप ये समझने का प्रयास कीजिए कि जहाँ Mumbai में एक तरफ बड़े बड़े बिल्डिंग्स हैं, टावर में लोग रहते हैं, वहीं दूसरी तरफ जो मज़दूर हैं वो किस तरह से झोपड़ी में रह के अपना जीवन यापन काटते हैं।